नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, झुर्रियों को दूर कर त्वचा पर गोरापन लाएं, जाने मेथी के ऐसे ही अन्य फायदों के बारे में भी। मेथी एक वनस्पति है, इसकी पत्तियां साग बनाने के काम आती हैं तथा इसके दाने मसाले के रूप में प्रयुक्त होते हैं। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह बहुत गुणकारी है। मेथी चाहे हरी पत्तियों के रूप में हो, सूखी पत्तियों के रूप में हो या दानों के रूप में हो, इसके गुण आपके शरीर पर चमत्कारिक रूप से प्रभाव डालते हैं। क्या आप जानते हैं कि विभिन्न स्वास्थ्य लाभ पहुंचाने वाली मेथी का उपयोग आपके सौंदर्य को भी चार चांद लगवा सकता है? जी हाँ, मेथी का प्रयोग लगभग हर भारतीय रसोई में व्यापक रूप से विभिन्न बेहतर स्वास्थ्य उद्देश्यों के लिए किया जाता रहा है। इसीलिए अगर मेथी को बहुउद्देशीय मसाला कहा जाए तो कुछ अतिशयोक्ति नहीं होगी। हमारे भारतीय समाज में वर्षों से प्राकृतिक जड़ी बूटियों का प्रयोग किया जा रहा है जो हमारी सेहत के लिए उपयोगी होती हैं। उनमें से एक मेथी भी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि विभिन्न स्वास्थ्य लाभ पहुंचाने वाली मेथी का उपयोग आपके सौंदर्य में भी चार चांद लगा सकता है? यहाँ मेथी के सुंदरता से जुड़े लाभ और उनके इस्तेमाल के तरीकों की लिस्ट बता रहे हैं हम, जिन्हें आप बेझिझक आजमा सकते हैं। सबसे पहले तो ये त्वचा को चमकाती है। जी हाँ, मेथी के बीज चेहरे की गंभीर समस्याओं जैसे कि झुर्रियों, काले धब्बे, फाइन लाइन और इन्फेक्शन इत्यादि से हमारी त्वचा की रक्षा करते हैं और पहले से उत्पन्न समस्याओं को दूर करने में भी सक्षम है। मेथी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट त्वचा की टोन और त्वचा में ग्लो लाने के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। इसके लिए आप मेथी बीज, मेथी युक्त पानी, बेसन और दही का प्रयोग कर फेस पैक तैयार कर लें। उसके बाद तैयार फेस पैक से त्वचा का एक्सफोलिएट करें। इस उपाय से आपकी त्वचा में धीरे-धीरे निखार आने लगेगा। आंखों के डार्क सर्कल दूर करें। जी हाँ, कई बार उम्र बढ़ने या किसी अन्य समस्या के कारण आंखों के आसपास डार्क सर्कल होने लगते हैं और इन डार्क सर्कल के कारण चेहरा बेजान लगने लगता है। इस समस्या को दूर करने के लिए भी मेथी आपके लिए मददगार हो सकती है। इसके लिए मेथी के थोड़े से दाने को लेकर उसका पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को अपने आंखों के आसपास डार्क सर्कल पर लगाएं। कुछ दिन इस उपाय को करने से आपको फायदा होने लगेगा। झुर्रियों को दूर कर त्वचा पर गोरापन लाए। जी हाँ, मेथी उम्र के निशान, झुर्रियों और फाइन लाइन को दूर करने में मददगार होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह एंटीऑक्सीडेंट और मुक्त कणों से भरपूर होती है। एंटी एजिंग मेथी को दही के साथ मिक्स करके फेस पैक बनाकर अपने चेहरे पर लगाएं। इसके अलावा यह आपकी त्वचा की रंगत में निखार लाती है। इसके लिए भी आप दही और मेथी के बीज के पाउडर को मिलाकर पेस्ट बना लें। त्वचा की देखभाल के लिए मेथी से बेहतर कोई और उपाय हो ही नहीं सकता है।
मुहासों का करे ये खात्मा। मेथी के बीज कील मुहासों को रोकने और इसका इलाज करने में काफ़ी प्रभावी है। मेथी त्वचा की मृत कोशिकाओं को निकालने में मदद करती है, जिससे त्वचा पर मुहासे नहीं होते हैं। मुहासों पर काबू पाने के अलावा मुहासों और जलने के निशान को दूर करने में भी मेथी बहुत ही मददगार साबित होती है। मेथी का फेस पैक बनाने के लिए मेथी बीज का पेस्ट तैयार करें और इसमें शहद मिला लें। रात को सोने से पहले इसे आप अपने मुहासे पर लगा लें और सुबह इसे गुनगुने पानी से साफ कर लें। कुछ दिन इस उपाय को करने के बाद आपके मुहासे और दाग दोनों गायब हो जाएंगे। चेहरे के काले दाग धब्बों के लिए वरदान है मेथी। मेथी की पत्तियां हमारे शरीर के लिए उतनी ही उपयोगी हैं जितना उसके बीज। मेथी के दाने में फास्फेट, लेसिथिन जैसे पोषक तत्व होते हैं। इसके अलावा इसमें folic acid, magnesium, sodium, zinc, copper इत्यादि के भी गुण मिलते हैं जो शरीर के लिए बेहद ज़रूरी हैं। ये चेहरे के काले धब्बों के लिए एक वरदान साबित होती है। इसकी पत्ती को पीसकर चेहरे पर लगाने से काले धब्बों पर काफ़ी आराम मिलता है। जी हाँ दोस्तों, इस हमारे वॉइस ओवर में मैंने आपको जो भी जानकारी बताई ये शोधों पर आधारित है, इसीलिए किसी भी नुस्खे को अपनाने से पहले, यानी कि हमारे चैनल पे या किसी भी देशी औषधि को अपनाने से पहले आप अपने होम डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। जी हाँ, क्योंकि उनको सबसे अच्छा आपके बारे में पता होता है कि आपके शरीर को क्या चीज़ सूट करता है और क्या नहीं करता है। क्योंकि जहर को जैसे जहर काटता है, अगर आपको मान लो कि सांप काटता है तो उतने ही लेवल का आपको जहर दिया जाता है ठीक होने के लिए। ठीक वैसे ही क्या होता है कि किसी के लिए कोई औषधि फायदेमंद होती है तो किसी के लिए नुकसानदायक भी साबित हो सकती है। इसीलिए हम कहते हैं कि अपने फैमिली डॉक्टर से संपर्क कर लें, क्योंकि वो बहुत सारे टेस्ट आप पर कर चुके होते हैं, इसलिए उनको पता होता है कि आपका शरीर जो है वो किस प्रकृति का है, यानी कि कफ प्रकृति का है या फिर पित्त प्रकृति का है या वात प्रकृति का है, जिसकी बदौलत वो आपके बारे में सही राय दे सकते हैं आपको। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।